त्वचा के जल जाने पर ये मच्छी करेगी इलाज जैपुर इंसान का शरीर सभी जीवों में बहुत ही जटिल है इंसान इसको जानने की कोशिश कर है इसी की दिशा में शरीर का कोई हिस्सा जल जाने पर जो असहनी या पीरा होती है तो वैग्यानिकों इसको लिए एक खास तरह की उपाय सुझाया है जैसा की हम जानता है कि यह दर्ध शारीरिक और मांसिक दोनुस तरपर अनुभव होता है ब्राजील के शोद करताओं ने इस विशय शोद किया और कुछ बहतर परिनाम हासिल किये हैं बता दे की इनका शोद आग में जूसे हुए पीरितों को दर्ध तथा संक्रमंट से राहत दिलाने की दिशा में है इस बात को हम जानते हैं कि ब्राजील में मच्छी पालन एक बहुत बड़ा वियवसाय है और लोग अक्सर तिलापिया प्रजाती की मच्छियों के शल्प कच्रे में फेग देते हैं क्योंकि वो किसी भी काम की नहीं होती है लेकिन शोद करताओं ने इस मच्छी की तवचा पर कई प्रयोग किये हैं और कई रोचक तथ्य सामने पेश भी किये हैं वैग्यानिकों ने बताया कि इसकी चमडी में कोलाजन का स्तर बहुत बढ़िया होता है और इसी की दिशा में नमी की काफी अच्छी मात्रा पाई जाती है जिससे ये धीरे-धीरे सुखती है और खाव जल्दी भरने में मदद करती है वैग्यानिके ने बताया कि ये जली हुई चमडी को आवश्चिक प्रोटीन भी उपलब्द कराता है इसी के साथ इंफेक्शन के खत्रे को बहुत कम कर देता है इसकी चमडी को जली हुए भाग पर लगाया जाता है यानि ब्राजीली चिकित सको ने इन मचलियों के शल्द को मरहम पट्टी के रूप में इस्तेमाल करना शुरू किया जो की बहुत ही कार्ग साबित हुई